हेलो गाइस, कैसे हो आप सब और हमारे फ्यूचर बैंकर्स। आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है कि एसबीआई ने अपनी NOTIFICATION जारी कर दी है पीओ के लिए, प्रोबेशनरी ऑफिसर्स के लिए। ठीक है, तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहने वाला है, ठीक है, कितने सेक्शंस हैं, क्या है, कितनी एज लिमिट है और आपको फॉर्म कैसे फिल करना है। ठीक है, इस वीडियो को एंड तक देखिए, कुछ प्रॉब्लम आए तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। तो गाइज, अब हम ये मैंने आपके सामने ऑफिशियल NOTIFICATION इसकी खोली हुई है एसबीआई की। ठीक है, तो आप जैसे कि देख सकते हैं एप्लीकेशन फी और जो आज निकली है इसकी NOTIFICATION जो कि है दो तारीख दो अप्रैल दो हज़ार उन्नीस और लास्ट डेट है इसकी बाईस अप्रैल दो हज़ार उन्नीस। ठीक है, तो जिन जिन को अप्लाई करना है प्लीज़ जल्दी से अप्लाई कर दीजिए इस फॉर्म को। और मैं तो यही रिकमेंड करूँगी कि जो बच्चे इस तारीख पे, ठीक है, होते हैं कि हम आखिरी दिन फिल करेंगे, प्लीज़ वो थोड़ा सा वो हो जाए, अपनी लाइफ में सीरियस हो जाए और कम से कम दो तीन हफ्ते पहले ही फॉर्म फिल कीजिएगा, ताकि लास्ट में कोई ऐसा होता है कभी साइट हैंग हो जाती है। और मैं हर वीडियो में यही बोलती हूँ, लास्ट के लिए कभी भी कोई फॉर्म मत छोड़ा करो। लास्ट में बिल्कुल साइट हैंग अप होने के बहुत चांसेस रहते हैं। बहुत बच्चे क्या करते हैं, पहले तो भरते नहीं, फिर सो सो के उनको चीज़ें याद आती हैं। ठीक है, चलो बिना टाइम वेस्ट करें हम इसमें डिस्कस कर लेते हैं क्या क्या है इस वीडियो में। तो गाइस, सबसे पहले आप देखिए, मैं आपको बताती हूँ, इसमें मेन सेक्शन है हमारा ये डिस्कस करने का। ये देख लीजिए, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन मैंने आपको बता दिया कब से कब तक है, आज से शुरू हुए हैं और आप बाईस तारीख तक कर सकते हैं। ठीक है, इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं बाईस अप्रैल तक। फिर पेमेंट ऑफ फीस है जो, वो भी दो चार दो हज़ार उन्नीस से लेकर बाईस चार दो हज़ार उन्नीस तक के बीच में रहेगी। ठीक है, आप डाउनलोड कॉल लेटर, जो प्रिलिमिनरी एग्जाम का कॉल लेटर है वो थर्ड वीक ऑफ मे, ठीक है, टू थाउजेंड नाइनटीन ऑनवर्ड से आपका स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, थर्ड वीक ऑफ मे में मोस्ट प्रोबेबली आपका कॉल लेटर्स डाउनलोड होने चालू हो जाएंगे। अब जो एग्जाम है आपका वो कब कब होगा, यह है आठ, नौ, पंद्रह, सोलह जून दो हज़ार उन्नीस। ठीक है, इन तारीख में होगा। और गाइज मैं आपको बता दूं, लास्ट ईयर भी इसी टाइम पे इन्हीं डेट्स को एग्जाम हुआ था आपका S B I P O का। ठीक है, और इस बार भी वही डेट्स आई हैं आपकी, तो इस बार भी उसी टाइम होने जा रहा है। ठीक है, जो आपका रिजल्ट है प्रिलिमिनरी एग्जाम का वो फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में आ जाएगा। ठीक है, फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में आ जाएगा। आठ, नौ, पंद्रह, सोलह जून को एग्जाम हो जाएंगे। फिर आपका जो मेन लेटर है, जो मेन एग्जामिनेशन के कॉल लेटर है, वो सेकंड वीक ऑफ जुलाई में आ जाएंगे। ठीक है, और जो मेन एग्जामिनेशन है, मेंस का एग्जामिनेशन है आपका, वो बीस सात दो हज़ार उन्नीस मतलब बीस जुलाई दो हज़ार उन्नीस को होगा। ठीक है, डिक्लेरेशन जो है रिजल्ट की, रिजल्ट आ जाएगा आपका थर्ड वीक ऑफ अगस्त में। ठीक है, अब फिर उसके बाद में ग्रुप एक्सरसाइज और इंटरव्यू के लिए जो आपका कॉल लेटर है वो फोर्थ वीक ऑफ अगस्त में आ जाएगा। और आपका कंडक्ट जो होगा ये वो सितंबर दो हज़ार उन्नीस में होगा।
ठीक है। डिक्लेरेशन फाइनल रिजल्ट जो है आपका सेकेंड वीक ऑफ अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस में आपका ये पूरा हो जाएगा, ठीक है। बाकी जो एस सी एस टी और रिलीजियस माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ हैं उनकी जो प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग होती है वो second May second week of May जो है दूसरे वीक से चालू हो जाएगी, ठीक है। और pre exam training fourth week of May दो हज़ार उन्नीस से। तो गाइस ये है आपका पूरा इसका सिनेरियो। तो आप जो भी और बच्चे इस फॉर्म को फिल करना चाहते हैं, मैं आपको एक और चीज़ बता दूं, कई बच्चे पूछते हैं कि क्या अपीयरिंग कैंडिडेट्स, जो अपीयरिंग कैंडिडेट्स हैं क्या वो इसको फिल कर सकते हैं फॉर्म को, जो अभी फिलहाल फाइनल ईयर में है अपने, वो क्या इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं? हाँ बिल्कुल फिल कर सकते हो, जो भी फाइनल ईयर के कैंडिडेट्स हो, जो मतलब जो अब अपने फाइनल ईयर के एग्जाम्स देंगे, ठीक है। पर बशर्ते उनका जो रिजल्ट है, उनका रिजल्ट तीस अगस्त इकतीस अगस्त से पहले आ जाना चाहिए। जो आपका फाइनल रिजल्ट है वो इकतीस अगस्त से थर्टी फर्स्ट अगस्त से पहले आपके हाथ में होना चाहिए ये रिजल्ट, ठीक है। आप ये बच्चे फिल कर सकते हैं इस फॉर्म को। फिर गाइस आपको इसमें ये भी पता है कि आपको नंबर ऑफ चांसेस दिए जाते हैं कि नंबर ऑफ चांसेस कि कितनी बार आप अपीयर हुए हो इस पेपर में, तो वो भी हम नीचे डिस्कस करेंगे, बाकी और चीज़ें भी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो अब हम देखते हैं अब हमको क्या डिस्कस करना है इसमें, ये देख लीजिए गाइस। उसके बाद हम डिस्कस करते हैं इसमें कितनी पोस्ट है। टोटल वैकेंसी जो है आपकी, आपको पता है टू थाउजेंड है, टू थाउजेंड आपकी वैकेंसीज है इसमें। प्लस तो इसमें देख लीजिए कौन कौन सी कैटेगरी की कौन कितनी कितनी वैकेंसीज है। तो आपकी एस सी कैटेगरी जो है शेड्यूल कास्ट के लिए थ्री हंड्रेड वैकेंसी है, एस टी के लिए वन फिफ्टी, ओ बी सी के लिए जो है आपकी फोर फाइव फोर्टी वैकेंसीज हैं, ठीक है। और जो ये वैकेंसीज हैं और ये स्टार मार्क लगा होता है, अगर जिसको ये NOTIFICATION पढ़नी नहीं आती है, देखिए स्टार मार्क का मतलब है vacancies reserve for O B C category are available only to non creamy layer, ठीक है, of O B C candidate. Creamy layer O B C candidate should indicate their category as general. जो आपको पता है ओ बी सी में भी दो कैटेगरीज होती हैं, एक क्रीमी और एक नॉन क्रीमी। जो जो ओ बी सी में नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं उन्हीं के लिए ये वैकेंसीज हैं, ठीक है। और बाकी जो क्री जो नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं उन्हीं के लिए, जो क्रीमी में आ जाते हैं वो अपनी कैटेगरी को जनरल से भरें, ठीक है, वो इस फॉर्म को जनरल से भरें। फिर आप देख लीजिए इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन का भी आपको इस बार वो जनरेट हुआ है, तो उनकी टू हंड्रेड वैकेंसीज हैं। जनरल के लिए आपकी आठ सौ दस वैकेंसीज हैं और टोटल है आपकी ये दो हज़ार वैकेंसीज, ठीक है। L D, V I, H I और डी ई, ये आप नीचे पढ़ लीजिए क्या है आपका, ठीक है। पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के लिए और ये जो लोकोमोटिव डिसेबिलिटी है ये सारे आप नीचे पढ़ लीजिए कि ये है आपका आ, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं कि हम आपको हमें इस फॉर्म में क्या देखना है। अब हम देखते हैं इसमें कि आपकी एलिजिबिलिटी जो है, आपकी एज लिमिट जो है वो कितनी होनी चाहिए। परसेंटेज का है इसमें सिस्टम, परसेंटेज कितनी होनी चाहिए वो देख लेते हैं हम एक बार।
अब देखिए गाइस, ये है आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में क्या दे रखा है आपका, essential academic qualification as on thirty one eight two thousand nineteen. तो जो आपकी इकतीस आठ इकतीस अगस्त thirty first August thirty first August को क्या क्वालिफिकेशन आपकी होनी चाहिए, द ये देखिए, graduation in any discipline from recognise university और equivalent qualification recognised as such by central government. ठीक है, आपकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए। जो कि फाइनल ईयर में है स्टूडेंट्स वो अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन उनका जो रिजल्ट है वो उनके हाथ में होना चाहिए इकतीस आठ दो हज़ार उन्नीस से पहले। ठीक है, जो integrated dual course candidates having integrated dual course degree, जो डुअल कोर्स की डिग्री जो लेते हैं उनका जो सर्टिफिकेट है ऑफ पासिंग वो भी होना चाहिए इकतीस आठ दो हज़ार उन्नीस से पहले का। ठीक है, वही कैंडिडेट्स जो है अप्लाई कर सकते हैं। कैंडिडेट अब ये नीचे आपकी परसेंटेज का है वो आपको कैसे फिल करनी है कि सी जी पी ए जो है आपका वो कैसे फिल करना है आपको। Candidate should indicate the percentage obtained in graduation calculated to nearest two decimals in online application. जो भी आपकी ग्रेजुएशन में आपकी परसेंटेज आई है दो डेसिमल्स तक आप उसको भरिए। For example fifty nine point five six, ठीक है, fifty five point six five, दो डेसिमल्स तक आप नियरेस्ट डेसिमल तक भर सकते हैं। फिर उसके बाद आपको क्या लिखा हुआ है, अब हम चलते हैं ऊपर। फिर आपका इसमें थर्ड पॉइंट आपका लिखा हुआ है कैलकुलेशन जब आप परसेंटेज ही करेंगे, ठीक है, और अगर आपका fifty nine point nine nine percent है तो वो सिक्सटी परसेंट से लेस मानी जाएगी। इन केस आपके fifty four point nine nine percent बन रहे हैं तो वो फिफ्टी फाइव परसेंट से कम मानी जाएगी। एज लिमिट जो है आपकी गाइस वो एक चार दो हज़ार उन्नीस, मतलब कि एक अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को आप दो इक्कीस साल से छोटे नहीं होने चाहिए। ठीक है, इक्कीस साल तो एज आपकी होनी ही होनी चाहिए, या फिर और तीस साल से ऊपर नहीं होने चाहिए, तीस साल से कम और इक्कीस साल तो होनी ही चाहिए। ठीक है, इक्कीस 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 साल से ज़्यादा, तीस साल या तीस साल से कम, एक चार दो हज़ार उन्नीस को। अब इसमें क्या है गाइस, जैसे कि आपको पता है एज रिलैक्सेशन का सभी बच्चों को पता होता है कि शेड्यूल कास्ट को एज रिलैक्सेशन मिलती है पाँच साल की, मतलब कि अगर ये थर्टी एज इनकी मैक्सिमम एज लिमिट है तो thirty plus five S C के लिए हो जाएगा जो कि है थर्टी फाइव। ठीक है, maximum age limit. O B C के लिए नॉन क्रीमी लेयर के लिए तीन साल बढ़ जाती है। पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट जो होते हैं एस सी एस टी में फिफ्टीन ईयर्स की मिल जाती है उनको रिलैक्सेशन, P W D O B C में थर्टीन ईयर्स की मिलती है, पी डब्ल्यू जी जनरल या ई डब्ल्यू एस में टेन ईयर्स की मिलती है। अब गाइस जो एक्स सर्विस मैन है उनको फाइव ईयर्स की मिलेगी आपकी, और ordinary domicile of state of Jammu and Kashmir during period of इतना इतना उनको पाँच साल की रिलैक्सेशन मिलती है। ठीक है, अब हम नीचे चलते हैं, इसमें क्या है NOTIFICATION में और देख लेते हैं।
अब ये सारा है आपका reservations for person with disability. जो भी जिस भी डिसेबिलिटी को फेस कर रहा है वो एक बार उनके जो भी लोग देख रहे हैं इस फॉर्म को वो इसको देख लीजिए कि कितनी कैसी डिसेबिलिटी के लिए कितना आपको जो है रिलैक्सेशन मिला हुआ है, तो उस हिसाब से इस फॉर्म को फिल कीजिएगा, ठीक है। आपको पता ही है कितने फेज में एग्जाम होता है आपका। एक तो प्रिलिमिनरी प्रिलिमिनरी एग्जाम होता है आपका फेज वन, ठीक है, जो कि मार्क्स जो है वो ऐड नहीं होते, बट वो एक फाइनल मेरिट लिस्ट में बनती है, उसमें उसके बेसिस पे आपका फेज टू का एग्जाम कंडक्ट किया जाता है। फिर फेज टू में बहुत ऑब्जेक्टिव टेस्ट होते हैं और डिस्क्रिप्टिव होते हैं, ठीक है, जो कि ऐड होते हैं मार्क्स। फिर आपका जी ई एंड इंटरव्यू फेज होता है फेज थ्री, और उन सबको मिला के आपका मेरिट लिस्ट बनाई जाती है एट the end, ठीक है। फिर आपका यहाँ पर मार्क्स दिए हुए हैं कि कितने कितने मार्क्स आपको ऑब्टेन करने हैं। एग्जामिनेशन सेंटर्स का दिया हुआ है गाइस। एग्जामिनेशन सेंटर में क्या है, एग्जामिनेशन सेंटर आपका कहीं भी आ सकता है, किसी भी इंडिया के सेंटर में। आपको नीचे चॉइसेस दी जाएंगी, जब आप फॉर्म भरते हैं तो आपको चॉइसेस मिलती हैं, तो उसी जगह पे आपका एग्जामिनेशन सेंटर पड़ेगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर दिल्ली एन सी आर है तो दिल्ली एन सी आर में कहीं भी आपका एग्जामिनेशन सेंटर पड़ सकता है। दूसरी चीज़, अगर आपने एक बार एग्जामिनेशन सेंटर को सिलेक्ट कर दिया है उसके बाद और फॉर्म फिल हो चुका है, आप उसको चेंज नहीं कर सकते, ना ही कोई रिक्वेस्ट कर सकते हो कि हमारा एग्जामिनेशन सेंटर आप चेंज कर दीजिए, ठीक है। एस बी आई के पास इतना राइट है कि वो जो एग्जामिनेशन सेंटर है किसी को भी कैंसिल कर सकती है, इनकेस उसको लगा कि यहाँ चीज़ें ठीक नहीं जा रही, वो कैंसिल भी कर सकती है, ठीक है। दूसरी चीज़ गाइज, अब हम देख लेते हैं कैटेगरी प्लस एमोल्यूमेंट्स आपको कितना है कितना नहीं है। इसमें सिलेक्शन प्रोसीजर देख लेते हैं हम एक बार। तो इसमें आपके देख लीजिए बेसिक पे कितनी है आपकी, बेसिक पे हम देख लेते हैं। बेसिक पे है आपकी ट्वेंटी सेवन सिक्स ट्वेंटी, ठीक है, सत्ताईस हज़ार छः सौ बीस बेसिक पे है आपकी, जिसमें चार एडवांस इंक्रीमेंट होंगी, ठीक है, और जिसका स्केल है आपका ट्वेंटी थ्री सेवन हंड्रेड से nine eight zero by seven, ठीक है, थर्टी फाइव सिक्सटी तक, ठीक है। दूसरी चीज आपकी है, ये देख लीजिए आपका जो है कंपनसेशन, जो आपका सी टी सी है बेसिक मिनिमम जो है आपका eight point two zero lakhs है, ठीक है, एंड मैक्सिमम हो जाता है वो थर्टीन पॉइंट जीरो एट। वो डिपेंड करता है कि आपकी जो पोस्टिंग है वो कौन सी प्लेस पे हुई है और अदर फैक्टर्स के ऊपर। तो ये है आपका बेसिक पे जो है आपका पर ईयर का सी टी सी का, ठीक है। ज्वाइनिंग, ट्रेनिंग और कैरियर पाथ जो है आपका, आप एक बार जब ज्वाइन कर लेते हैं तो अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है और आप इसमें ज्वाइन करते हैं तो टू लाख का आपको बॉन्ड भरना पड़ेगा, ठीक है, दो लाख रुपए आपको देने पड़ेंगे एस बी आई को। क्यों क्या, और जो अगर तीन साल से पहले अगर आप ये तीन साल का इनका मिनिमम सर्विंग पीरियड होता है, अगर तीन साल से पहले आप इस इंस्टीट्यूशन को छोड़ते हो तो आपको टू लाख रुपीस का जो बॉन्ड है वो भरना पड़ेगा, ठीक है। आप पहली भर देते हैं वो उनके उसमें हो जाएंगे, ठीक है।
अब दूसरी चीज़ हम इसमें क्या देखते हैं कि सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है आपका। सिलेक्शन प्रोसीजर आपको पता है प्रिलिमिनरी एग्जाम होता है, उसमें जो है आपका इंग्लिश लैंग्वेज, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और रीजनिंग एबिलिटी का सेक्शन है आपका। हम उसमें देख लेते हैं उसमें क्या क्या आता है, डिस्क्रिप्टिव में क्या है। तो अब हम देखते हैं English language guys. English language में थर्टी क्वेश्चंस आएंगे आपके और ड्यूरेशन आपको दी जाएगी ट्वेंटी मिनट्स की, ठीक है। अब इसका मतलब है कि थर्टी क्वेश्चंस आपको बीस मिनट में करने हैं और जैसे ही बीस मिनट खत्म हो जाएंगे आपका ऑटोमेटिकली नेक्स्ट सेक्शन की ओर स्विच हो जाएगा, ठीक है, आपको टाइम नहीं दिया जाएगा। और एक्स्ट्रा क्वांटिटेटिव का थर्टी फाइव क्वेश्चंस रहेंगे, ट्वेंटी मिनट्स टाइम होगा। रीजनिंग एबिलिटी के भी थर्टी फाइव क्वेश्चंस होंगे और आपको ट्वेंटी मिनट्स का टाइम होगा इसमें, ठीक है। टोटल मिनिमम मार्क्स जो है आपके, टोटल मार्क्स हैं आपके हंड्रेड। बाकी इसमें नेगेटिव मार्किंग होती है गाइस, नेगेटिव मार्किंग होगी तो ये मत सोचना नेगेटिव मार्किंग नहीं है। uh, बाकी अब फेज टू का देख लेते हैं हम। फेज टू में क्या है, the objective test of three hours duration consist of four section. ये एक ऑब्जेक्टिव टेस्ट होगा आपका थ्री तीन आवर्स का, जो कि फोर सेक्शंस में डिवाइड होता है, ठीक है। और टू हंड्रेड मार्क्स का ये जो है टेस्ट होता है, ठीक है। टू हंड्रेड मार्क्स है इसके मैक्सिमम मार्क्स। इसमें क्या क्या आएगा आपका, reasoning and computer aptitude, number of questions है फोर्टी फाइव, आपको सिक्सटी मिनट्स की ड्यूरेशन दी जाएगी और मैक्सिमम मार्क्स है आपका सिक्सटी, ठीक है। डी I में आपको थर्टी फाइव क्वेश्चंस होंगे, साठ मार्क्स के होंगे और forty five minutes maximum time है आपका। जनरल इकोनॉमी बैंकिंग अवेयरनेस के वो है आपके number of questions forty, marks forty और टाइमिंग है thirty five minutes. English language thirty five questions, forty marks, forty minutes, ठीक है। ड्यूरेशन रहेगी आपकी three hours, number of questions होंगे आपके वन फिफ्टी फाइव और टोटल मैक्सिमम मार्क्स हैं आपके टू हंड्रेड। डिस्क्रिप्टिव टेस्ट आपका थर्टी मिनट्स का with two questions for fifty marks will be a test of English language. English language में जो डिस्क्रिप्टिव टेस्ट है आपका वो लेटर राइटिंग और एसे राइटिंग का होगा, ठीक है। तो I hope आपको ये समझ आ गया होगा इसमें क्या क्या सेक्शंस हैं। अब हम चलते हैं, अब गाइज ये देख लीजिए selection criteria for group exercise and interview. तो ये है आपका सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या है, category wise merit list will be drawn on the basis of aggregate marks scored in mains examination. जो आपके प्रिलिमिनरी के मार्क्स हैं वो जुड़ेंगे नहीं, ठीक है, वो सिर्फ एलिजिबिलिटी डिसाइड करेगी आपके आगे के मेंस के एग्जाम में अपीयर होने की। उसके बाद यहाँ से आपकी मेरिट लिस्ट बन के आएगी और उसके बेसिस पे आप आगे उस जाएंगे, ठीक है। Penalty for wrong answer, wrong answer की पेनल्टी क्या है ये देख लीजिए। There will be a penalty for wrong answers marked in objective test for each question for which wrong answer has been given. Candidate uh, will uh, One fourth marks will be assigned to the question will be deducted as a penalty to arrive at correct score. इसमें वन फोर्थ मार्क्स जो है आपके टोटल में से डिडक्ट होंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर चार मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक है, अगर एक मैं बेसिक एग्जाम्पल दे रही हूँ आपको, चार नंबर का एक क्वेश्चन है तो वन फोर्थ उसका डिडक्ट होगा, मतलब एक मार्क्स उसमें डिडक्ट होगा, आपका नेगेटिव मार्किंग जाएगी, चार मार्क्स तो जाएंगे ही जाएंगे हाथ से, प्लस माइनस वन की और नेगेटिव मार्किंग हो जाएगी, टोटल पांच मार्क्स आपके कटेंगे अगर आपका एक क्वेश्चन गलत हो जाता है तो, ठीक है। फेज थ्री आपको पता ही है, ग्रुप एक्सरसाइज है और इंटरव्यू है। एक ग्रुप एक्सरसाइज आपकी बीस मार्क्स की है जो कि जी डी है और इंटरव्यू है आपका थर्टी मार्क्स का, ठीक है। फाइनल सिलेक्शन में आप देख लीजिए क्या है आपका। फाइनल सिलेक्शन में आपको इसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि प्रिलिमिनरी के मार्क्स जुड़ेंगे नहीं, उसके जो भी मार्क्स बनेंगे, मेरिट लिस्ट प्रिपेयर होगी, वो टीयर टू जो आपका मेंस का एग्जाम है और आगे जी डी इंटरव्यू और इन सब के मार्क्स जुड़ के आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी, ठीक है। एग्जामिनेशन सेंटर का मैंने आपको बता ही दिया था कि क्या है। ज्वाइनिंग का मैंने बता दिया, दो लाख का आपको बॉन्ड भरना है, टू लाख रुपीज़ का। प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग जो बच्चे S C S T candidates हैं या फिर माइनॉरिटी कम्युनिटीज से बिलोंग करते हैं, वो प्री एग्जामिनेशन ट्रेनिंग उनके ये सेंटर्स हैं, ठीक है, आप इनको देख लीजिए। अब गाइज नंबर ऑफ चांसेस की हम बात करते हैं, बच्चे बहुत पूछते हैं नंबर ऑफ चांसेस के बारे में। अब नंबर ऑफ चांसेस कितने हैं कितने नहीं है इसमें देख लीजिए। अगर जर्नल में या फिर ई डब्ल्यू एस सेक्शन है आपका तो मैक्सिमम चांस जो है फोर है आपके, ठीक है। फिर general E W S P W D हो तो मैक्सिमम नंबर ऑफ चांसेस जो है वो है सेवन। ओ बी सी को सात चांस मिलते हैं अपीयर होने के लिए, O B C P W D को सात चांस और S C S T P W D इनके लिए कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, कितनी बार भी इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है, बशर्ते उनकी एज लिमिट की क्राइटेरिया में वो आने चाहिए। अब कोई पूछता है कि आपने अगर ये देख लीजिए सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, the number of chance will be counted from examinations held on आठ चार दो हज़ार दस, अठारह चार दो हज़ार दस के बाद से ही नंबर ऑफ आपके चांस काउंट होंगे, ठीक है। दूसरी चीज़ कि अगर आप प्रिलिमिनरी में बैठते हो तो और मेंस में नहीं बैठते तो वो एज अ चांस काउंट नहीं होगा। Appearing in preliminary exam will not be counted as a chance, ठीक है। I hope ये वाला चांस वाला आपको क्लियर हो गया होगा पॉइंट। अब हम चलते हैं नीचे, how to apply, apply कैसे करना है आपको पता है, ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है। ये साइट है आपकी एच टी टी पी, ये bank S bank dot S B I careers, इस पे आपको जाना है और वहाँ से आपको अपने रजिस्टर करना है, तो फॉर्म फिलअप करना है, ठीक है।
अगर कोई क्वेरी हो तो आप यहाँ पर इनकी हेल्प डेस्क पे जा सकते हैं। ये है आपकी लिंक जो है, यहाँ पर आप क्लिक करके अगर कोई भी क्वेरी आती है आपको तो यहाँ पर आप बता सकते हैं, ठीक है। अब है रजिस्ट्रेशन फीस कितनी है कितनी नहीं है, अब हम वो देख लेते हैं। गाइस आपको पता है बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन होगी इसमें पेपर में, और आपके एग्जामिनेशन सेंटर इसमें फ़ीस का कितना है आपका, सेवन फिफ्टी रुपीज़ की है फ़ीस आपकी, ठीक है। और जो S C S T candidates हैं उनकी है हंड्रेड रुपीज़ की। जो ई डब्ल्यू एस सेक्शन है, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, उनकी भी फीस जो है वो सेवन फिफ्टी है, ठीक है। ये है आपका फीस का। अब हम नीचे जाते हैं, देख लेते हैं एग्जामिनेशन सेंटर्स कहाँ कहाँ पड़ रहे हैं, और ये जो आपकी फोटोग्राफ और सिग्नेचर का है वो कैसे आपको अपलोड करनी है वो एक बार आप देख लीजिए, ये देख लीजिए, ठीक है। मैं इसको नीचे कर देती हूँ, आप इसको देख लीजिएगा फोटोग्राफ और सिग्नेचर का कैसे आपको डालना है। फिर आपका ये गाइस ये नीचे है एग्जामिनेशन के सेंटर्स, ये प्रिलिमिनरी एग्जाम के सेंटर कहाँ कहाँ आएंगे। अगर आपने हरियाणा भरा है तो अम्बाला, बहादुरगढ़, हिसार, करनाल, कुरुक्षेत्र, पलवल, यमुनानगर कहीं भी आ सकता है। मेंस का बहादुरगढ़ और हिसार में आएगा, ठीक है। तो इसी तरीके से आप देख लीजिए प्रिलिमिनरी और मेंस के एग्जामिनेशन के सेंटर आपके कहाँ कहाँ पड़ेंगे और उसी हिसाब से आपको भरना है ये, ठीक है। हर फॉर्म में मैं बताती हूँ, इस फॉर्म में भी बताऊंगी मैं आपको कि फोटोग्राफ्स और इसका क्या है। ये देख लीजिए, फोटोग्राफ आपकी रिसेंट कलर साइज होनी चाहिए। मेक श्योर कि एक against a light colour preferably preferably white background में आपकी फोटोग्राफ क्लिक होनी चाहिए। सीधा देखना है आपको कैमरे में, रिलैक्स फेस, सनी डे में फोटो नहीं खींचनी है। आपकी आई में कोई भी ग्लेयर नहीं आना चाहिए। दूसरी चीज़ डायमेंशंस जो है इसकी two hundred into two thirty है और फाइल साइज ट्वेंटी से फिफ्टी के बी के बीच में होना चाहिए, ठीक है। सिग्नेचर का क्या है आपका, वाइट पेपर पे ब्लैक पेन आपको सिग्नेचर करने हैं अपने, ठीक है। रनिंग हैंड में सिग्नेचर करने हैं, कैपिटल या ब्लॉक लेटर्स में सिग्नेचर नहीं होने चाहिए। इसका साइज है आपका टेन से ट्वेंटी के बी के बीच में और ट्वेंटी के बी से ज़्यादा आपके साइज नहीं होना चाहिए सिग्नेचर का। जब आप स्कैन कराएं, स्कैनिंग के लिए ये है कि अगर आपको जब स्कैनिंग करनी है तो मिनिमम रेजोल्यूशन जो है आपकी वो टू हंड्रेड डी पी आई पे आपको करना है ये स्कैन। जे पी जी या जे पी ई जी फॉर्मेट की आपकी फाइल होनी चाहिए, ठीक है। और ये सब है आपका पूरा इस फॉर्म में क्या था क्या नहीं था। तो गाइस जो है आपका लास्ट टाइम जो है कट ऑफ जो गई थी आपकी वो गई थी approximately fifty six point three five, ठीक है। तो इस इस बार भी मुझे लगता है कि सिक्सटी से ऊपर जो है कट ऑफ जाएगी नहीं, सिक्सटी से नीचे जा सकती है। पिछले चार पाँच साल का आप रिकॉर्ड उठा के देख लीजिए कि इतना कट ऑफ गई नहीं है। ये fifty six point three five मैं एक रफ सा आइडिया बता रही हूँ आपको, तो इससे थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। तो ये थी आपकी लास्ट टाइम की कट ऑफ इसकी। तो इस बार भी जितना मेरे को पता है कि वो सिक्सटी से नीचे ही आपकी कट ऑफ जाएगी, ठीक है। तो गाइज ये था इस वीडियो में, I hope आपको समझ आया होगा। और कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम है तो आप मुझे नीचे बताइएगा कमेंट सेक्शन में। Okay guys, take care and इस फॉर्म को जल्दी से जल्दी फिल कीजिए, ठीक है।